नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से मेरे यूटूब चैनल पर आप सब का स्वागत है और आज हम डिसकस करने वाले हैं राइट टू इन्फॉर्मेशन एक 2005 के बारे में यह रहा सेमेश्टर फॉर का स्लेबस जो सेमेश्टर फॉर के स्टूडेंट्स हैं पॉलिटिकल साइन्स दोस्तों आज हम ये डिसकस करने वाले हैं इसके बाद मैं लोगपाल सिटिजन्स चैटर और एक गवर्णेंस पर वीडियो लेकर आने वाला हूं तो चलिए शुरू करते हैं तो तो हम शुरू करेंगे केस स्टडी से केस्टडी को देखते देखते हम डॉट्स को कनेक्ट क करके पूरे RTI Act को अच्छे से समझेंगे प्राक्टिकली समझेंगे तो दोस्तों जो युनिवर्सल Declaration of Human Right है जो कि United Nation के द्वारा किया गया था तो यह जो मानवा धिकारों का सर्भौ में घोसना पत्र है इसके अनुसार जो कि 10 दिसंबर 1948 को हुआ था इसलिए हम हर एक वर्स 10 दिसंबर को मानवा धिकार दिवस भी मनाते हैं तो यह जो घोसना पत्र है इसका जो Article 19 है जो अनुछेद 19 है उसका कहना है कि Everyone has the right to freedom of opinion and expression and right to seek, impart and receive information अर्थात हम सुचनाओं को ग्रहन कर सकते हैं और उनको लोगों के बीच साजा कर सकते हैं यह हमारा मानवा धिकार है यह कहना था Universal Declaration of Human Rights का दोस्तों Supreme Court ने भी एक judgment के माध्यम से यह माना है कि जो Article 19 है हमारे सम्मिधान का जो अनुछेद 19 है हमारे सम्मिधान का जो हमें freedom of speech and expression देता है उसके अंदर जो right to information है वह नहीत है जो अभी व्यक्ति की स्वतंतरता दी गई है हमारे अनुछेद 19 में हमारे सम्मिधान के उसके अंतरगत सुचना का अधिकार नहीत है क्योंकि Supreme Court का 1986 के एक judgment में जो case था Mr. Kulwal versus Jaipur Municipal Corporation उसमें Supreme Court का कहना है कि आप अपने अभी व्यक्ति की स्वतंतरता का पुर्ण रूप से इस्तेमाल तब तक नहीं कर सकते जब तक आपके पास सुचना नहीं हो तो दोस्तों अगर आपको अपने अभी व्यक्ति की स्वतंतरता का इस्तेमाल करना है तो आपको सुचना चाहिए Therefore the right to information is inherent within the article 19 of our Indian constitution लेकिन दोस्तों कोई कानून नहीं था जो इस अधिकार को लागू कर सके तो आगे हम discuss करेंगे आगे क्या हुआ तो दोस्तों एक संगठन था एक organization था जिसको बनाया था इन लोगों ने निखिल डे संकर सिंग एट्सेक्टरा ये संगठन का नाम था मजदूर किसान सक्ती संगठन तो ये मजदूर किसान सक्ती संगठन जो था वह एक case study कर रहा था ये जानने की कोशिस कर रहा था कि जो नए recruitment हुए है राजस्थान सरकार में वो जो employees है वो जो करमचारी है उनको payment क्यों नहीं मिल रहा है उनको salary क्यों नहीं प्राप्त हो रही तो ये लोग और ये संगठन जाकर पता करने की कोशिस करता है और राजस्थान सरकार से कहता है कि हमें जानकारी चाहिए कि क्या यह कारण है जिसके कारण जो नए recruitment हुए है आपकी सरकार में उन्हें salary नहीं मिल रही राजस्थान government सूचना देने से मना कर देती है और ये जो संगठन है यह एक strike launch करता है राजस्थान में April 1996 में और यह strike देखते देखते पूरे देश में काफी popular हो जाता है और ये जो strike है यह एक आंदोलन का रूप ले लेता है और इनका slogan होता है we will live, we will know, we will live अर्थात हम जानेंगे, हम जीएंगे तो दोस्तों इसके बाद और इस आंदोलन के परिनाम सरूप कई सारी राजसरकारें RTI Act को पास कर देती है जिसमें से की सरकार होती है, राजस्थान की सरकार होती है और मध्यप्रदेश की सरकार होती है लेकिन यह RTI Act अभी भी पूरे देश में लागू नहीं होता, पार्लियमेंट को फिल होता है कि यह सच में बहुत ही अच्छा Act है, हमें इसे पास करना चाहिए और पूरे देश में इसे ल transparent governance, दूसरा जो objective है that is empowering citizens, जो नागरिक है, नागरिक को सकती देना, तीसरा जो जनता की भागीदारी है, जनता की भागीदारी को बढ़ाना, और चौथा, चौथा public authority पे निगरानी रखना, तो यह political जो authority है, जो इस act में define है, वह क्या है, हम आगे कि स्लाइड में discuss करने वाले ह अभी हमें यह जानना है कि यह act, इन public authority को कहता है, कि इन public authority का दाइत्व है, कि वह सभी records को maintain करके रखें, either by cataloging और indexing, cataloging और indexing का मतलब होता है, इस तरह से records को maintain करके रखना, कि अब आप जब चाहें, उसे असानी से ढूंड सकें, जैसे मैं librarian, जो पुस्तके होती है library में, उ उसे cataloging और indexing करके रखता है, वह जब चाहें, जिस पुस्तक को चाहें, कभी भी ढूंड सकता है, इस प्रकार से उसके पास records maintain रहते हैं, तो इसी प्रकार से public authority का यह दाइत्व होता है, यह act कहता है public authority से, कि आपका यह दाइत्व है, कि आप records को maintain करके रखें, और अगर possible हो तो इन records को computerize कर दें, ताकि जनता इसे access कर सके, तो public authority जो define है, वह क्या है, तो public authority, any authority, कोई भी authority, जो कि समिधान के द्वारा establish की गई हो, जैसे election commission of India, जैसे में UPAC, कोई भी authority, जो कि parliament के द्वारा, या state legislature के द्वारा establish की गई हो, पार्लियमेंट के द्वारा establish की गई authority का example है, जैसे try ले सकते हैं, सेबी ले सकते हैं, जैसे CBC ले सकते हैं, और भी बहुत सारा, और साथ ही साथ PSU, जो public sector undertakings हैं, जो companies हैं, जो सरकारी company हैं, वो भी public authority हैं, इसके definitions में आती हैं, और state legislature के द्वारा कोई भी, एक created body, जैसे मैं आपके state का जो electricity board है, वो भी इसके अंतरगत आ सकता है, एक example है उसका, और दोस्तों, इस public authority के अंतरगत, वो सब non-governmental organizations आएंगी, जो सरकार के द्वारा fund प्राप्त करती हैं, पैसे प्राप्त करती हैं, लेकिन दोस्तों, एक चीज़ हमें ध्यान रखना चाहिए, कि public authority के definition के अंतरगत, political parties नहीं आती, और अभी debate चल रहा है कि political party को right to information के purview में लाया जाए, ताकि हम उनके बारे में जानकारी प्राप्त कर सके कि इन्हें donation मिलता कहां से है, पर political party इसके लिए राजी नहीं हो रही, पर्लियामेंट में सरकार भी तो भाई, political parties की होती है, अब इस पे पूरा का पूरा हो गया कि political authority क्या है, आगे है, हर एक जो public authority है, हर एक public authority एक PIO appoint करेगी, अर्थात public information officer, और एक public information officer appoint करने के साथ-साथ, sub-divisional label और sub-district label पर assistant public information officer को भी appoint करेगी, ये इसलिए करेगी, ताकि sub-district label और sub-divisional label पर assistant PIO के होने के द्वारा, जो जनता है, जनता के लिए accessibility, आसान हो जाए, जो गाओं की जनता है, वह उनसे जल्दी contact कर पाए, और दोस्तों, कोई भी नागरिक हमारे देश का किसी भी public authority से जानकारी मांग सकता है, RTI दायर करके, एक application दायर करके, और उसे मातर 10 रुपए देने होंगे, और अगर वह व्यक्ति BPL family से बिलॉंग करता है, तो उसे कोई भी धनरासी नहीं देनी पड़ेगी, और दोस्तों, जिस public authority में application आई है, उस public authority के public information officer का दायत्व बनता है, कि उस व्यक्ति को जानकारी 30 दिनों के अंदर प्राप्त हो, और दोस्तों, अगर जानकारी उसके life और liberty से related है, अगर आप उस जानकारी को नहीं देते, उससे उसके life और liberty को खत्रा है, तब ऐसी जानकारी 30 दिन के बजाए मात्र PIO को 48 घंटे में देनी होगी, वह उसकी responsibility बनती है, लेकिन दोस्तों, अगर आपको information third party के बारे में मांग रहे हैं किसी भी public authority से, तो आपको 40 दिनों का समय लग सकता है, for example, अगर आप UPAC के पास application दायर करते हैं, और कहते हैं, मैं जो first topper है UPAC का, मैं उसकी copy को देखना चाहता हूँ, कि उसके copy को कैसे check किया गया है, उसका marks evaluation कैसे हुआ है, तो जो first topper है दोस्तों, वो यहां third party हो गया, तो इस case में आपको 40 दिन में information दी जाएगी, अगर आप अपने copy की जानकारी मांगते हैं, तब तो 30 दिन में आपको मिल जाएगी, पर third party के बारे में आप कोई भी जानकारी मांगते हैं, तो 40 दिन लगेंगे, दोस्तों, एक और condition है, अगर आप application assistant PIO के द्वारा भेजते हैं, तो पास दिनों का समय अतरिक्त लगेगा, साथ ही साथ, अगर आप application wrong public authority को भेजते हैं, तो दो condition हो सकती हैं, जैसे example के तोर पर, मुझे भेजना चाहिए था, अगर copy मांगना है, तो UPAC को भेजना चाहिए था, मुझे application मैंने भेज दिया election commission of India को, तो यहां से दो condition arise होंगी, दो cases हो सकती हैं, सबसे पहला, 30 दिन में मेरे पास लिखकर ECI भेज दे, जो election commission है, कि मैं concerned authority नहीं हूँ, मैं इस जानकारी से related नहीं हूँ, तो refuse हो गया, मेरा जो RTI है, दूसरा condition यह हो सकता है, कि ECI जो है, इस application को UPAC को transfer कर दे, तो इस case में भी आपको 5 दिन की देरी हो सकती है, तो दोस्तों, 5 दिन add हो जाएंगे, और अगर इसी तरह से आपका life और liberty का कोई भी case है, लेकिन आप information को सिख कर रहे है, through assistant, PIO, और through a wrong public authority, तो यही case होगा, जो 48 घंटा को जो time है, उसमें 5 दिन फिर से add हो जाएगा, तो मैंने यही चीज लिखा है, अगर दोस्तों, public information officer आपका application accept नहीं करता, या फिर information देने में समय लगाता है, देरी करता है, बिना किसी कारण के, या फिर incomplete information या फिर गलत information आपको provide करता है, तो दोस्तों, उसको fine किया जाएगा, 250 रुपे रोज, और यह fine maximum 25,000 तक उस पे लग सकता है, साथी साथ, यह public information officer का दैत्व है, कि वह जो information है, वह writing में आपको दे, इसमें writing में आपको email में भी लिखकर दे सकता है, यह condition है, यह paper writing में होनी चाहिए भाई, आप mail से भेजो, आ से कोई मतलम नहीं, लेकिन दोस्तों, इसमें भी कुछ exceptions है, आपको कुछ-कुछ जानकारियां नहीं दी जाएंगी, वह कौन-कौन सी जानकारी है, तो पहली ऐसी जानकारी है, जो कि देश के security और integrity से related है, तो अगर आप कोई ऐसी जानकारी माग रहे हैं, जो देश के security और integrity gritty से related है, तो ऐसी जानकारी आपको RTI के थुरू नहीं दी जाएगी, जो cabinet meeting होती है, उसका जो information है, वह आपको provide नहीं कराया जाएगा, जो council of minister के द्वारा, प्रेसिडेंट को राय दी जाती है, अगर आप उस राय के बारे में information चाहते हैं कि क्या राय दी गई, प्रेसिडे अगर आप कोई ऐसे information को मांगते हैं, जो कि parliament के privilege या फिर state legislature के privilege को damage करता है, तो ऐसी भी जानकारी आपको RTI के थुरू नहीं दी जाएगी, तो ये चार exceptions हैं, जहां आप RTI के थुरू जानकारी को प्राप्त नहीं कर सकते, दोस्तों इसका criticism भी बहुत है, तो दोस्तों अभ भी RTI Act में loopholes क्या-क्या हैं, हम इसे discuss करेंगे, अगर देखा जाए तो loopholes तो बहुत सारे हैं, पर हमारे पास time कम है, इसलिए हम इसे बहुत छोटे में discuss करेंगे, फोर में से question आएगा, वो short note से आएगा, इसमें full-fledged question नहीं आता है, तो इसलिए tension लेने की ज़रुरत नहीं है, तो सबसे पहला जो criticism है, कि information provide करने में बहुत ही समय लगता है, ये लिखा हुआ है, कि भाईया हम उसे fine कर सकते हैं, पर ये practically देखा नहीं जाता है, और अभी अगर बात करें, तो 23 जो राज्य है, 23 राज्यों का जो estate information commission है, वहाँ 20 लाग से अधिक RTI के cases और applications pending है, दोस् तो RTI के द्वारा हमेशा insufficient information provide किया जाता है, और लोग उससे satisfy नहीं होते, एक survey के द्वारा ये पता चला है, कि 100 लोग अगर RTI करते हैं, तो उनमें 75 ऐसे लोग होते हैं, जो कि RTI के जवाब होता है, उससे संतुष्ट नहीं होते, साथी साथ, अगर मान लो, आप किसी state के public authority को application देते हो, अगर आपको information नहीं दिया गया, तो आप क्या करोगे उसके बाद, तो आप जाकर complain करोगे state information commission में, और हर एक राज्य में state information commission है, लेकिन दोस्तों, state information commission जो है, वह उस authority को मजबूर नहीं कर सकता information देने के लिए, क्योंकि ये जो सकती है, वह राज्य सरकारों के हाथों में नीत है, जब तक राज्य सरकार नहीं चाहे, तब तक कोई public authority अगर जानकारी आपको नहीं दे रही, तो फिर state information commission भी कुछ नहीं कर सकता, साथ ही साथ दोस्तों, हम RTI के case में, urban ruler divide देखते हैं, अर्था जो RTI के applications है, यह सहरी छेतर में ज्यादा देखने को मिलते ह और गाओं तक इसकी पहुँच नहीं है, अगर हम देखें, तो जो 86% जो RTI application जो file किये जाते हैं हमारे देश में, वह सहरी लोगों के द्वारा किये जाते हैं, वही ग्रामीन छेतर के लोगों के द्वारा मातर 14% RTI application दायर किये जाते हैं, तो हम देख सकते हैं कि कितना बड लगता है, इससे जादे information देने की जरूरत है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आई, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और दोस्तों पढ़ो तो ऐसे ताकि चीजे याद हो, उसे समझ के बूच के रटना कुछ भी नहीं है, धन्यवाद दो तो